तो आज के लेक्चर में हम ऑटमोवाइल हॉर्ण सिस्टम की वरकी दिखने वाले हैं कैसे काम करता है उसकी सर्किट और और कंस्टॉक्सटों वेगेरा सब देखेंगे और बहुत कम टाइम में जब ब्रफिक नहीं होटी इसकी अपने में वह भी जिम्नली जो होता है वो थीधकर होता है बल्व टाइप यह कि इस बल टाइप oroz होता एअसले एलेक्ट्रिक हने और एक किया हॉन सिस्mpfen है जैशली पुराने में आफ देखिए जिसको बोलते हुए यह कार बचैस करते हैं एस प्रेशर के हेल्प से यह हॉर्ण हमारा बसता है ठीक यह ट्रेंस में बड़े-बड़े ट्रक्स वेकरा में हम यूज करते हैं इसका क्लियर है तो तीन टाइप का मार्केट में आपको हॉर्ण यह मिल जाएगा नुक अटुम में इसकी सर्किटिंग कैसे करते है अब हम यह देखेंगे अब दिखेंगे बैटरी से यह तो अब आप इग्निशन स्विच का जो यह वाला पार्ट है यह भी हमारा यहीं इसी से connect होता है ठीक है इसी से connect होता है और यह पूरा बैटरी के positive part से हमारा connect होगा बैटरी का जो second part है उसको हम घर रहे हैं ऑन किए तो ऑन करने, से क्या ओगा इजो करेंट हैं यह पल пош यह स्वाउप होगा और इसके फ्लोह हो जाने से यह है यापका जो कर ऐसा फेर है यह एक सोलोनाइड कंडेक्टर में ऐसा लगावा ए है क्लियर है और इस से निकलकर यह जाता है हमारा किसमें हॉर्ण बटन में यह भी हॉर्ण बटन ब्रेक है हॉर्ण बटन का दूसरा है उसको हम ग्राउंड कर देते हैं तो जैसे हम हॉर्ण बटन को प्रेस करते हैं तो हॉर्ण बटन होता है और मतलब यह पॉइंट यह पॉइंट टच होता है तो क्या होता है पावर कंटीनी होने से क्या होता है हमारा जो लघा ओध लगा हुआ है यह मैगनेट की तरह काम करने लगता है तो मैगनेट की तरह कके करता है तो यहाँ पर यह लगा हुआ है लिवर को कहा करेगा अट्रै Jorge कुं यह लिवर नीचे की और पुस होगी तो यह लीवर क्या है दूसरे पॉइंट से आटेश होने से जो बैटरी का पाउर आहा है यह पाउर डारेक्ट हमारे क्या होगा इस रेड उकलर से आकर यहां पर इसमें ट्रांस्फर हो जाएगा और यह पाउर जाने लेगा है केमें हमारे हॉन को हमारा हॉन बजने लगता हॉन का दूसरा एंड को हम ग्राउंड कर दिए को तो यह thoroughly if on circuit diagram अब मद करने वाल है यह तो ठीकर हिसमें करेंट आ रहा है तो हमारे बज रहा है बट यह हॉन का एक ऐसा है कैसे यह बचता है हम यह भी स्लैक्ट्स में देखें को से करेगा ह। मतलब क्या कर रहा हम ऑन यहाप एलेक्टरिचिटी को एलेक्ट शीटी को साउंड एनर्जी में यह चैसे कर रहा है है क्या है इसकी construction हॉर्ण की यह हम देखने वाले हैं ठीक है तो गाइज यह में एक ड्रॉइंग बनाया है कुछ ज्यादा खास नहीं है आपको समझ में आ जाएगा यह ब्लेक कलर से जो दीख रहा है पूरी हॉर्ण की बॉड़ी है ठीक हॉर्ण बॉड़ी इस हॉर्ण होगे एक स्विच स्विच यह एक स्विच यह ठीक है ओके स्वरी तो यह दुनों स्विच है जैसे आप हॉर्ण को प्रेस करते हो बटन को हॉर्ण की बटन को प्रेस करते हो तो तो इलेक्ट्रिसिटी क्या होती यहां से आने लगती है जैसे इलेक्ट्रिसिटी आती है यह प्लंजर नीचे की और मूव होता है यहां पर जो कॉंटेक्ट है यह क्रॉस जाता है यह क्या होगा पीछे की और हो जाएगा कि यह मैं कोशिस करता है इसको पीछे करने की है तो ऐसे connection कट होने से क्या होता है कि फावर इसे यह magnetic effect खतम हो जाएगा तो वापस यह plunger क्या होगा ऊपर आ जाएगा ठीक है वापस नीचे जो vibration है यह plunger का up and down होने से और यह डाइफाग्राम पर लगा है इससे क्या होती है हमारी एक साउंड निकलती है यह साउंड निकलता है कि इसी को यह ड्योंड आती है इसी कारण आती है आप羽मां के सुनी होगे कि उसमें को बटन रहता है ऐसकुड आपके स्कूरूड ड्रावर सी जब टाइट करते हो साउंड चीज उतर रहता है आता है तो तेOS कशी करना मतल की जो आपने दिख को डिला डाइड करना डाइफ्राम के जो यह प्ट और यह जो पॉंट डाइफ्राम का इस पॉइंट को धिला करना या थाइड करना यहां पर कनेक्ट होता है जब इसकुरू को से इसकुरू को ढिला करते हो तो यह दिल ला होता है तो आवाज थोड़े सी भारी टैक की आती है और टाइट करते हो तो आवाज उतनी सार पूनिकलती है तो ऐसे हम साउंड को अलग-अलग फ्रिक्वेंसी पर एड्जेस्ट करके हम वर्क करते हैं ठीक है इससा कंस्ट्रेक्शन आपको क्लियर होगा इससे पहले हमने डिसकस किया था हॉन का सरक्रिट डाइग्राम वीडियो अगर पसंद है तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और शेयर जबर कीजिएगा और